दोस्तों, आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ 28 बाई 30 फीट का बिल्डिंग प्लान। ये हमारा 28 बाई 30 मतलब 840 स्क्वायर फीट का है। दीवारें हमारे सभी वही पाँच इंच की हैं। ये देखिए पाँच इंच, सारी दीवारें पाँच इंच की हैं हमारी। ये आरसीसी पिलर बेस्ड है ये हमारा। ये पिलर हमारा आ गया दस इंच बाई दस इंच का हमारा पिलर आ गया ये। अब इसमें देखिए क्या क्या है। इसमें देखिए आपका आ गया drawing room plus two bedroom, ये आपका two bedroom plus kitchen, toilet, lobby, stair और आपका ये हो गया पार्किंग। ये आपके इतनी सारी चीज़ें, drawing room, bedroom, kitchen, toilet, lobby, stair और पार्किंग, इतनी सारी चीज़ें इसमें आपकी आ रही हैं। ये अट्ठाईस, ये तीस हो गया आपका। देखिए ये हमारी रोड जा रही है, आप चारों तरफ इसमें मकान बने हुए हैं। हम कहीं कोई वेंटिलेशन नहीं दे सकते, जो भी वेंटिलेशन देना हमें अपने में ही देना है। कि हमारे प्लान में आप खास बात पाएंगे कि जो भी वेंटिलेशन हम लोग दे रहे हैं हमारे प्लान में पाएंगे आप, वो हमारे प्लाट साइज के अंदर ही रहेगा, बाहर हम नहीं दे सकते। प्लाट साइज के अंदर रहेगा या हमारा रोड साइड पे रहेगा बस, और कहीं बाहर इधर उधर नहीं हो पाएंगे। या अलग बात है कि हमारा रोड दो टू साइड जा रहा है तो हम दे दें, लेकिन कोशिश करते हैं कि हमारा सब अंदर ही रहे। तो अब आप देखिए यहाँ पे ये हमारा जो आ रहा है ये बरामदा हो गया, ये हमारा बरामदा हो गया, बरामदा कह लीजिए, और पार्किंग भी कर सकते हैं इसमें, यहाँ पे गाड़ी भी पार्क कर सकते हैं आपका, ये पार्किंग भी हो गया। तो ये आपका साइज आ रहा है चौदह फीट नौ इंच बाई नौ फीट। ये बरामदा कम पार्किंग आपका चौदह फीट नौ इंच बाई नौ फीट का आपका आ गया। ये यहीं से हमारा जीना आप देखिए जा रहा है यहाँ पे, ये जीना हमारा यहीं तक दिखाई पड़ेगा, उसके बाद पूरी जगह आपको मिल जाएगी। गाड़ी आप छोटी गाड़ी आराम से पार्क कर सकते हैं। ये दरवाज़ा लगा हुआ है, ये इसका विंडो लगा हुआ है, ये हो गया। अब आप ये आइए, ड्राइंग रूम आपका हो गया, ये आपका आ गया ड्राइंग रूम। ड्राइंग रूम का साइज है आपका बारह फीट बाई बारह फीट दस इंच, बढ़िया साइज है आपका। और इसका दरवाज़ा आपका ये लगा हुआ है, यहाँ से आप ड्राइंग रूम में एंट्री कर गए। और इसका विंडो इसी बरामदा में लगा हुआ है, आप चाहें तो रोड साइड में भी लगा सकते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे भी ड्राइंग रूम की खिड़की आपकी लग सकती है। यह हो गया आपका। और इधर देखिए, अब इसके बाद एक, एक दरवाज़ा आपका यहाँ लगा हुआ है, इससे आप आते हैं लाबी में। ये आपका लाबी हो गया। लाबी हमारा है सात फीट नौ इंच बाई सात फीट चार इंच। ये यहाँ पे विंडो आ गया, क्योंकि यहाँ दरवाज़ा विंडो तो पूरी रोशनी रहेगी यहाँ पे, तो इससे लाबी में रोशनी आएगी आपकी। ये लाबी हो गई आपकी। ये ड्राइंग रूम का एक दरवाज़ा आपका लाबी में भी खुल रहा है, अंदर से भी ड्राइंग रूम में आ सकते हैं, बाहर से भी जा सकते हैं, दोनों तरफ से एंट्री इसमें हो सकती है। इसके बगल में, लाबी के बगल में आपका आ गया ये किचन। किचन का साइज है आपका छः फीट सात इंच बाई सात फीट चार इंच। ये आपका किचन का साइज आ गया, बढ़िया साइज है आपका ये। ये लाबी से इसका दरवाज़ा लग गया। फिर आपका ये बेडरूम आ रहा है, ये वाला आपका फर्स्ट बेडरूम ये आ गया। इसका साइज है बारह फीट बाई दस फीट ग्यारह इंच। ये आपका दस फीट ग्यारह इंच ये दरवाज़ा लगा हुआ आपका। और इसी दरवाजे से देखिए, एक दरवाज़ा आपका यहाँ लगा हुआ है, ये विंडो लगी हुई है। इससे आपका पीछे छोटा सा मैंने आंगन, छोटा सा काफ़ी बड़ा आंगन है, ये आपका सोलह फीट दस इंच बाई पाँच फीट का आंगन है। यहाँ पे आप छोटा मोटा सब्जी लगा सकते हैं, गमले वगैरह रख सकते हैं, कुछ भी गार्डनिंग वगैरह कर सकते हैं आप। तो इससे आप इधर बाहर जा सकते हैं आप। ये दरवाज़ा लगा हुआ है। अब इसी लाबी से लगा हुआ आपका ये टॉयलेट आ गया। टॉयलेट आप अटैच भी कर सकते हैं, लेकिन हमने कॉमन बनाया है यहाँ पे। टॉयलेट का साइज है आपका चार फीट बाई सात फीट। ये आपका टॉयलेट का साइज है आपका चार फीट बाई सात फीट। दूसरा बेडरूम आपका इसी लाबी से है, ये दूसरा डी लग गया, ये आपका बेडरूम आ गया आपका। ये बेडरूम आपका है दस फीट चार इंच बाई बारह फीट का। ये इस बेडरूम को रोशनी भी यहाँ से मिल रही है, इस बेडरूम को रोशनी यहाँ मिल रही है, टॉयलेट को भी रोशनी यहाँ मिल रही है। और इस टॉयलेट को आप इससे भी चाहे अटैच कर सकते हैं, इससे भी चाहे अटैच कर सकते हैं और कॉमन भी बना सकते हैं। आपको तीनों ऑप्शन आपके पास हैं। हमने इसको कॉमन बनाया है। देखिए यहाँ पे ये आपका ओपन स्पेस आ गया यहाँ पे, ये आपका ओपन स्पेस आ गया। ओपन स्पेस आपका यह है, ये सोलह फीट दस इंच बाई पाँच फीट, काफ़ी बड़ा साइज है आपका। ये देखिए, आप आराम से गार्डनिंग वगैरह कर सकते हैं। और तब आपका निकला अभी एक ड्राइंग रूम और टू बेडरूम। देखिए दीवारें मैंने पहले बता दी आपको। अब आपको इसकी कास्ट बता दे रहे हैं, कास्ट कितनी आएगी ये मैं बता दे रहा हूँ आपको। इसकी कास्ट आएगी, इसका कवर्ड एरिया है, क्योंकि ये एरिया घट जाएगा इसमें से, तो कवर्ड एरिया आपका सात सौ छप्पन sqaure feet, सात सौ छप्पन sqaure feet आपका कवर्ड एरिया है। तो ये सात सौ छप्पन मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व हंड्रेड बराबर आपका आ गया ये नौ लाख सात हज़ार दो सौ रुपये। ये आपका इतनी कास्ट आपकी आएगी यहाँ पे। तो दोस्तों हमारा वीडियो पसंद आए लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए हमारे वीडियो को, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। हम आपको बढ़िया से बढ़िया वीडियो देते रहेंगे। धन्यवाद।